Dr Bhoot। इस नावल को तहरीर किया है Masood Javed ने। NESHAANAT KAA MUMMAT। राजिया के फ्लैट से कोई एक फरलांग के फासले पर एक मोड़ के करीब शहाब के इशारे पर नजमी ने कार रोक दी। सुनसान तंग सड़क के एक किनारे पर फिरोज़ा उनकी मुंतज़िर थी। उसका चेहरा जर्द था और आंखों में खौफ की एक बेचैन सी चमक थी। कार की हेडलाइट्स में दूर ही उसका सीना रफ्तार सांस से ज़ीरो बम की कैफियत में मुब्तला नजर आ रहा था। खौफ भी औरत को कितना दिलकश बना देता है, नजमी ने बेअख्तियार मुस्कुरा कर कहा। फिरोज़ा ज़बरदस्ती मुस्कुरा पड़ी। ये कसीदा ख्वानी का वक्त नहीं मिस्टर, वो बोली। ये खामोश रोमानी रात, ये अरमान अंगेज सुनसान सड़क, ये सितारों की रोशनी में नहाया हुआ बरसता हुआ अंधेरा। बकवास बंद करो, शहाब ने संजीदा बनने की कोशिश करते हुए कहा और फिर फिरोज़ा से मुखातिब हुआ। क्यों, क्या बात है फिरोज़ा? मालूम होता है जैसे वाकई तुमने कोई भूत देख लिया हो। टेलीफोन पर मैंने गलत नहीं कहा, फिरोज़ा ने जवाब दिया। आइए मैं आपको भी दिखाऊं। कार को उस जगह छोड़कर शहाब और नजमी आहिस्ता आहिस्ता फिरोज़ा के साथ चल पड़े। इससे पहले कि वो राजिया के फ्लैट तक पहुंचती, फिरोज़ा शुरू से आखिर तक पूरी दास्तान बयान कर चुकी थी। दो रोज़ कबल जबकि राजिया का ख़त मिला था, उस वक्त से लेकर अब तक जो कुछ ज़हूर पजीर हुआ था वो यकीनन एक ऐसी दास्तान थी कि नजमी जैसा फक्कड़ इंसान भी सोच में फंस गया। शहाब की दिलचस्पी और महवियत कुछ मुख्तलिफ थी। वो यकीनन हर जुमले पर इस तरह सवालात करता जा रहा था जैसे किसी कर इस वियर्ड मामले के इशारात का तज्जिया कर रहा हो। मोहतरमा, आखिरकार नजमी बोल ही पड़ा। साफ बात यह है कि अगर आपने अफीम से शुगल फरमाया है या आपका दिमाग माँ अहलो अयाल खैर आफियत से है तो कहना पड़ेगा कि आप अलिफ लैला की कोई कहानी सुना रही हैं। तुम्हें मजाक का हैज़ा हो गया है। शहाब बिगड़ गया। हैज़ा तो खुद एक दिलचस्प मजाक है। तुम्हारा सर। ये तो कोई माकूल जवाब न हुआ। नजमी मुस्कुराया। मैं पूछता हूं कि ये हमारे मुल्क की ख़वातीन कराम कौन सी सदी तक भूत प्रेत का पीछा ना छोड़ेंगी। कितनी दर्दनाक है राजिया की कहानी। शहाब खुद ही खुद बड़बड़ाया। देखिए, फिरोज़ा ने रुककर इशारा किया। ये है वो खिड़की, वो इस तरफ वो जीना है। रुकने की ज़रूरत नहीं। शहाब आगे बढ़ गया। मुझे यकीन है कि टेलीफोन करने के लिए यहाँ से चले जाने में तुमने बड़ी गलती की है फिरोज़ा। क्यों? शायद तुम कुछ देर अंदर पार्क में ही ठहरती तो जीने से उतरते हुए भी देख सकती उसको।
दो चेहरों वाली लाश को? नजमी ने हैरत से कहा। हाँ, शायद उसी को। क्या आप ये सोच रहे हैं कि अब वो लाश इस फ्लैट से जा चुकी होगी? फिरोजा बोली। अगर लाश खड़ी हो सकती है, बरकी स्विच दबाकर रोशनी गुल कर सकती है, खिड़की से झांक सकती है, तो फिर क्या है जो वो नहीं कर सकती? जी हाँ, क्यों नहीं, हद यह है कि इश्क भी कर सकती है, नजमी बोला। हद ये नहीं, हद तो यह है कि तुम जैसे बीवी खोरों से शादी तक कर सकती है। पसंद करोगे ना? खुदा की पनाह। नजमी अचानक चौंक उठा। वो सीधा खिड़की की तरफ देख रहा था। अभी कोई साया इधर से उधर गया था। ख्वाबगाह में दाखिल होते ही फिरोजा हैरत ज़दा हो गई। राजिया की लाश फर्श पर पड़ी हुई थी। कोई तब्दीली? शाहब ने सवाल किया और टॉर्च की रोशनी इधर उधर गई। जी नहीं, बिल्कुल हर चीज़ उसी तरह है, अलबत्ता लाश की पोजीशन में कुछ थोड़ा सा फ़र्क है। उस वक्त ये बिल्कुल सीधी पड़ी हुई थी। टॉर्च की रोशनी का मुतहरिक दायरा आखिरकार राजिया की लाश पर आकर रुक गया। चेहरे पर मौत की खौफनाक हंसी, नीले नीले रंग के धब्बे, आंखें उबली हुई थीं, आंखें उबली हुई और सीने पर वो गहरा जख्म। एक गधा भी समझ सकता है कि ये खुदकुशी नहीं। नजमी ने फैसला किया। सीने का ये जख्म और खंजर की अदम मौजूदगी इसका सबूत है। ख्वाब आवर गोलियों की शीशी मत भूलो, शाहब बोला, और चेहरे पर जहर के ये नीले दाग, खसूसन वो पैगाम जो राजिया ने टेलीफोन पर फिरोजा को दिया था, और फिर लाश की आसेबी हरकत, फिरोजा ने कहा, और वो दूसरा सफ़ेद बालों वाला चेहरा। इंतहाई दिलचस्प केस है ये, शाहब बोला, लेकिन महज कयास आराई या जज्बाती तासुरात से कोई फ़ायदा नहीं। हमें साइंसी और ठोस मंतकी तरीक़ेकार पर अमल करना चाहिए। नताइज पर जस्त करना हिमाकत है। मुशाहिदा और तज्ज़िया ही सुराग रसानी के सही रास्ते हैं, लेकिन ये काम इस टॉर्च की रोशनी में नहीं हो सकता। बरकी रोशनी क्यों नहीं? ठहरो, स्विच मत दबाना, शाहब ने नजमी को रोक दिया। मुशाहिदे की इब्तिदा हमें इस स्विच से करनी चाहिए। फिरोज़ा के बयान के मुताबिक लाश ने सबसे पहले इसी स्विच को दबाकर रोशनी गुल की थी। शाहब ने जेब में से सफ़ेद चमकदार फौलाद का एक केस निकाला जो सिगरेट केस था।
उसमें चारों तरफ स्प्रिंग के बटन लगे हुए थे, जिनको दबाने से केस में से कई तरह के आलात बरामद हो जाते थे। उनमें से एक बटन को दबाकर उसने गौर से देखा। केस के बाहर एक स्प्रे करने वाली छोटी सी नलकी निकल आई थी। शाहब ने टॉर्च नजमी के हवाले करते हुए रोशनी उस बरकी स्विच पर डाली और स्प्रे वाली नलकी पर हल्का सा दबाव डाला। फौरन ही इंतहाई लतीफ़ सफ़ूफ की एक फुहार सी निकली, जिसे सफ़ेद धुएं का एक फवारा बरकी स्विच उसमें नहा गया। अब स्विच पर एक इंसानी उंगली का निशान उभर आया था और जब शहाब ने इसी तरीके पर मुर्दा राजिया की उंगलियों के निशानात एक कागज़ पर हासिल करके उनका मुआवजा स्विच वाले निशान से किया तो पहला हैरतनाक नतीजा सामने आ गया। यकीनन स्विच पर यह उंगली का निशान राजिया के दाहिने हाथ की पहली उंगली का था। वो बोला, इसके मायने तो यह है कि इस ख्वाबगाह की बरकी रोशनी राजिया की लाश ने ही गुल की थी। नजमी बोला, बेशक, लेकिन ये तो बिल्कुल ऊट पटांग बात है। कुछ भी हो, मुशाहिदा और ये तज्जिया यही बताता है। तज्जिए की दुम में रस्सा, ऐसा सोचना भी हिमाकत है। क्या खुद फिरोजा ने उस लाश को मुतहरिक नहीं देखा था? फिर इसमें सोचने की गुंजाइश ही कहाँ है? मगर ठहरो, अभी ये टेलीफोन बाकी है। राजिया की उंगलियों के निशान उस पर भी लाजमी होने चाहिए। दो मिनट बाद टेलीफोन के रिसीवर पर भी निशानात नुमाया हो गए, लेकिन ये निशानात पहले सब निशानात से मुख्तलिफ थे। जिसामत के लिहाज से ये निशानात किसी तरह भी राजिया की उंगलियों से मुताबिकत नहीं रखते थे। इसके अलावा उनको निशानात कहना ही गलत था। ज़्यादा सही तौर पर उनको महज धब्बे कहा जा सकता था। शाह बड़ी देर तक दिलचस्पी से उनका मुताला करता रहा। हर इंकशाफ एक नई पेचीदगी पैदा कर रहा है। वो बोला, इन धब्बों को देख रहे हैं आप लोग? ये इतने बड़े हैं कि राजिया की उंगलियों से इनका कोई ताल्लुक नहीं हो सकता। इसके अलावा ये ऐसी उंगलियों के नकूश हैं जो दस्तानों में मलफूफ थीं, लेकिन राजिया के हाथों में तो कोई दस्ताने नहीं हैं। फिरोज़ा ने हैरत से कहा, बेशक, इसलिए ये मजीद सबूत है कि ये धब्बे राजिया की उंगलियों के नहीं हैं। शहाब बोला, फिर ये किस शख्स के हैं? जिसने टेलीफोन इस्तेमाल किया था। मगर टेलीफोन तो राजिया ने ही किया था, फिरोज़ा ने वसूख से कहा। उसकी आवाज़ को मैं खूब पहचानती हूँ। बात ये भी सही है।
ये दोनों बातें कैसे सही हो सकती हैं? नजमी ने हैरत से कहा। बाज़ औकात मुतज़ाद बातें भी सही हो जाती हैं। शहाब ने दिलचस्पी से कहा, क्या ये मुमकिन नहीं कि पहले राजिया ने ही फिरोज़ा को टेलीफोन किया हो और उसके बाद गालिबन राजिया की मौत के बाद किसी और ने इसी टेलीफोन को इस्तेमाल किया जिसके हाथ में दस्ताना था। नतीजा ये हुआ कि राजिया की उंगलियों के निशानात दबकर मिट गए और दस्ताना पोश उंगलियों के धब्बे बाकी रह गए। इस सीधे साधे इस्तदलाल ने नजमी और फिरोज़ा को खामोश कर दिया। एक बार फिर इन धब्बों को देखो, शाहब बोला। ये एक दिलचस्प कहानी बयान कर रहे हैं। मसलन वो शख्स जिसने राजिया के बाद टेलीफोन को इस्तेमाल किया, ना सिर्फ दस्ताने ही पहने हुए था, बल्कि वो ऐसा शख्स भी था जिसके दाहिने हाथ में सिर्फ उंगलियां ही थीं, अंगूठा गायब था। नजमी और फिरोज़ा की निगाहें फिर टेलीफोन के रिसीवर पर झुक गईं। यकीनन रिसीवर के गिर्द सिर्फ चार ही निशान थे, हालांकि फितरी तौर पर रिसीवर को उठाते वक्त उस पर अंगूठे का निशान भी कायम हो जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ ख्वाबगाह में तो लाश के अलावा और कोई भी ना था। फिरोज़ा ने हैरत से कहा, मैंने यहाँ हर गोशे का जायज़ा लिया था, एक गोशा तुम यकीनन भूल गईं। जी नहीं, मैं उस नीले पर्दे के पीछे भी देख चुकी हूँ। वहाँ रेडियो और रिकॉर्ड करने वाली टेप मशीन के अलावा कुछ भी ना था। अफसोस, तुमने बिस्तर की हालत पर गौर नहीं किया। बिस्तर पर दो तकियों की मौजूदगी मुझे पर नहीं, मेरा मतलब है बिस्तर पर ये सफ़ेद चादर नीचे फर्श तक लटकती हुई। शायद सुराग रसा साहब का मतलब ये है कि वो पुरअसरार शख्स एक खटमल था जो चादर की शिकनों में छुप गया था। नजमी मुस्कुराया। चादर की शिकनों में नहीं, इस मसेहरी के नीचे। ओह, हैरत से फिरोज़ा की आंखें चौपट हो गईं। मैं नालायक अब भी नहीं समझ सका, नजमी बोला। इस मसेरी के नीचे पोशीदा होने से बेहतर और कौन सी जगह हो सकती थी? शाहब ने कहा, बस ज़रूरत इसकी थी कि चादर को घसीट कर फर्श तक इसी तरह लटका लिया जाए कि मसेरी के नीचे एक पनागाह बन जाए और देखने में सिर्फ ये मालूम हो कि लाश तड़पने की वजह से बिस्तर बेतरतीब हो गया है। मुझे यकीन है कि जिस वक्त फिरोज़ा यहाँ इस लाश के पास खड़ी थी, उस वक्त कोई शख्स इस मसेरी के नीचे सांस रोके पड़ा हुआ था। अच्छा हुआ कि फिरोज़ा ने चादर की आड़ को हटाकर नीचे झांकने की कोशिश नहीं की, क्योंकि यकीनन उस शख्स के पास वो खून आलूद खंजर तैयार था जो उसने कुछ ही देर कबल राजिया के कल्ब में उतार दिया था।
उसका दूसरा वार यकीनन फिरोजा पर ही होता। इसके मायने ये है कि ये एक खुला हुआ कत्ल है, नजमी ने फैसला कर दिया। मैंने पहले ही कह दिया था, नताइज पर छलांग लगाने की कोशिश मत करो, शहाब बोला। टेलीफोन पर राजिया खुद कह चुकी है कि वो खुदकुशी कर रही थी। अजीब घनचक्कर हैं आप, फिर वही मुतजाद बातें। कदम बा कदम चलना सीखो दोस्त, शहाब बोला। अब तक हमने जो कुछ देखा है उसमें सिर्फ ये नतीजा निकलता है कि जिस शख्स ने राजिया के बाद टेलीफोन उठाया वो यकीनन उसकी मौत के वक्त इस कमरे में मौजूद था और गालिबन फिरोज़ा की अचानक आमद की वजह से वो मसेरे के नीचे पोशीदा हो गया। नेज़ ये कि राजिया के सीने पर जिस खंजर का जख्म है वो खंजर ज़रूर उसी शख्स के पास मौजूद था। ताजुब है कि उसने मुझ पर हमला नहीं किया, फिरोज़ा बोली। इसकी एक दिलचस्प वजह थी जो मैं बाद में बयान करूंगा, बाशर्तिया ये कि मज़ीद तहकीक से मेरा अंदाज़ा सही साबित हुआ। फ़िलहाल देखना यह है कि ये नामालूम शख्स जिसके दाहिने हाथ में अंगूठा नहीं है, टेलीफोन पर क्या करना चाहता था। निहायत एहतियात और तेज़ी के साथ शहाब ने सफ़ूफ की बौछार टेलीफोन के नंबरों के घूमने वाले डायल पर डाली। अगर उस शख्स ने कोई नंबर मिलाने की कोशिश की थी तो कयास कहता था कि उसकी उंगलियों के ऐसे ही धब्बे उन नंबरों पर मौजूद होंगे। देखते ही देखते सफ़ेद सफ़ूफ के दरमियान ऑटोमेटिक डायल पर कुछ नंबर ऐसे नज़र आने लगे जिन पर पहली तरह के धब्बे नुमाया थे और कुछ नंबर ऐसे मिले जिन पर राजिया की उंगलियों जैसे निशानात थे। इन दोनों निशानात से मेरे इस नज़रिए की तस्दीक होती है कि राजिया ने और उसके बाद किसी और शख्स ने टेलीफोन इस्तेमाल किया। शहाब ने कहा, उस दूसरे शख्स को फ़िलहाल हम ज़ीरो के नाम से याद करेंगे। खुशकिस्मती की बात है कि राजिया ने और ज़ीरो ने डायल पर जो नंबर मिलाए उनमें कोई हिंसा मुश्तरक ना था। ये देखो, तुम्हारा नंबर 23726 है ना? इन पांचों हिंसों पर सिर्फ राजिया की उंगलियों के निशानात हैं, लेकिन इन दस्ताना पोश उंगली के धब्बों पर नज़र डालो। यहाँ भी हमारी खुशकिस्मती ने साथ दिया है। ज़ीरो ने जो नंबर डायल किया अगर उसमें भी चार पांच मुख्तलिफ हिंसे शामिल होते तो ये पता चलाना मुश्किल हो जाता कि कौन सा हिंसा अकाई की जगह, कौन सा हिंसा दिहाई की जगह या इसी तरह बाकी हिंसे किस जगह पर थे। गौर से देखिए, ये गोल गोल धब्बे डायल पर कौन कौन से हिंसों के ऊपर नजर आते हैं। ये धब्बे तो सिर्फ दो ही जगह पर हैं, फिरोजा ने हैरत से कहा, नाइन पर और सिफर पर।
लिहाजा वो नंबर ज़रूर नाइन ज़ीरो होगा। नजमी बोल उठा, क्योंकि नाइन की बाईं तरफ तो सिफर बेकार ही है। हाँ, लेकिन नाइन ज़ीरो ही क्यों? शहाब ने कहा, नाइन ज़ीरो ज़ीरो क्यों नहीं? नाइन ज़ीरो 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 क्यों नहीं? ये कैसे कहा जा सकता है कि नाइन के हिस्से को या सिफर के सिर्फ एक बार घुमाया या कई मर्तबा? इस तरह तो ये number nine zero nine, nine nine zero, nine zero zero nine, nine zero nine nine वगैरह भी हो सकता है। बेशक, लेकिन क्या इस दुश्वारी को हल करने का कोई तरीका नहीं हो सकता? हो क्यों नहीं सकता? नजमी बोला। कुरानदाजी कर लीजिए ना। बिल्कुल चोंच हो तुम। ये आज आप एक नया ख्याल पेश फरमा रहे हैं। अब तक तो लोग मुझे जनाब की दुम ही समझते थे। डायरेक्टरी से इस तरह के तमाम नंबर नोट क्यों ना कर लिए जाएं? फिरोज़ा बोली। आखिरी तरीका यही है, शहाब ने कहा, लेकिन ये खुद एक दर्द सर से कम नहीं। तो फिर आप ही कोई नॉनसेंस या स्प्रे वाला नुस्खा बता दीजिए, नजमी बोला। ये इन धब्बों की गहराई और नौइयत पर मुनहसर है, शहाब बोला। नंबर डायल करते वक्त अगर किसी एक हिस्से को हम कई बार घुमाते हैं तो हर मर्तबा हमारी उंगली एक ही जाविये पर नहीं पड़ती। नतीजा ये कि उंगली का नक्श बेतुका सा हो जाता है और ये नक्श ज़्यादा गहरा भी होता है। इस उसूल के तहत इस नाइन के हिस्से को गालिबन एक बार ही घुमाया गया है। अलबत्ता सिफर पर धब्बे बेतुके और ऊपर नीचे नज़र आते हैं, यानी उसको एक से ज़्यादा मर्तबा घुमाया गया। लिहाजा उस नामालूम शख्स ने जो नंबर डायल किया उसमें एक हिस्सा नाइन का था और उसके बाद कम अज़ कम दो सिफर या तीन सिफर वगैरह थे। इस लिहाज से तो वल्लाह उसका नाम ज़ीरो बहुत मुनासिब है, नजमी बोला। तब तो वो नंबर यकीनन नाइन ज़ीरो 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 या नाइन ज़ीरो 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 या नाइन ज़ीरो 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 ही हो सकता है, फ़िरोज़ा ने कहा, क्योंकि उसके बाद नौ लाख की नौबत आती है। और मुझे मालूम है कि ये टेलीफोन एक मशहूर और नए अमेरिकन डॉक्टर का है और वो सिर्फ eight nine six five zero two है, शहाब ने कहा। Nine zero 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 भी खारिज बहस है, फ़िरोज़ा बोली, क्योंकि ये तो खुद राजिया का ही है, क्योंकि ये तो खुद राजिया का ही है। ठीक, शहाब ने तायीद की। अब सिर्फ दो नंबर बाकी रह गए, नाइन ज़ीरो ज़ीरो और नाइन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। उनको आसानी से डायरेक्टरी में देखा जा सकता है। वाह, अरे साहब, इन नंबरों पर टेलीफोन करके ही क्यों ना देख लिया जाए, नजमी ने कहा।
नहीं, अब ऐसा कदम हमारी नाकामी का बाइस बन सकता है, शाहब ने कहा और डायरेक्टरी खोलकर वर्क पलटने लगा। मुख्तसर सी कोशिश के बाद ही उन दोनों नंबरों का पता चल गया था। उनमें से 900 का ताल्लुक एक शबीना क्लब से था, जिसका नाम शबाना था। शाहब को मालूम था ये शहर का सबसे आला और बुलंद मयार का नाइट क्लब था, जहां हर शब के लिए महज फीस दाखिला दस रुपया थी। दूसरा नंबर यानी नाइन ज़ीरो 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 एक औरत का था, जिसका नाम मिस शहला दर्ज था। उस नामालूम शख्स ज़ीरो ने इन दोनों में से किसी नंबर पर टेलीफोन किया और क्यों, ये बात अब भी एक राज ही रही। शाहब किसी ख्याल के तहत अपने दोनों साथियों की तरफ मुड़ा और बोला, इन दोनों मकामात पर फौरी तहकीक की ज़रूरत है। नजमी, तुम शबाना नाइट क्लब रवाना हो जाओ और फिरोज़ा, तुम मिस शहला के एड्रेस पर पहुंचो। निहायत एहतियात के साथ ये मालूम करने की कोशिश करो कि, कि राजिया के फ्लैट से दस और ग्यारह बजे के दरमियान किसने टेलीफोन किया और क्यों।